सुनने वाली सारी बहनों, सारी सक्षियों और छोटे बड़े सब को मेरी राम राम बहनों अपने हिंदू धरम में बहुत से तीज त्योहार आते हैं पूरे साल कोई ना कोई त्योहार लगा ही रहता है इन में से बहुत सारे त्योहार ऐसे होते हैं जिन पर अपने को कोई कहानी सुननी होती है मेरे इस चैनल पे आपको ऐसे ही सारे त्योहारों की कहानिया मिलेंगी ताकि जब भी किसी भी त्योहार पे कोई कहानी सुननी हो तो आपको इहर उधर कहीं न जाना पड़े सारी कहानिया आपको यहां एक ही जगा मिल जाए अपनी तरफ से मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं जितनी भी कहानिया मुझे पता है सब के वीडियो बनाओ अगर कोई कहानी मुझे से छूट गई है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे उसके बारे में जरूर बताए और मैं उस कहानी का वीडियो आपके लिए बना कर चैनल पर जरूर डालूँगी और हाँ एक बात और अपने कई घरों में अपने कहानी मारवाडी में सुनना पसंद करते हैं और कई घरों में हिंदी में सुनना पसंद करते हैं तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने मारवाडी और हिंदी दोनों में ये कहानिया कहीं है आपके यहां जैसे भी सुनी जाती है आप उसको वैसे सुन सकते हैं और उसमें कहां पर हिंदी है कहां पर मारवाडी है ये ढूंडने में आपका टाइम खराब ना हो, इसके लिए मैंने उसका सही सही टाइम नीचे description में लिख दिया है, कि हिंदी कहानी कितने मिनट पे शुरू होगी और मारवडी कहानी कितने मिनट पे शुरू होगी, तो आप वहा से देखके सीधा उतनही मिनट से कहानी को चला करवा चौथ की कहानी टीवे के ओले होकर दीवो चास के चालनी ढग दी और आकर भेन ने कयो कि भेन तेरो चान्द हो गयायो देख ले अरग देले जदवा आपकी भाविया ने बोली आओ भावी अरग देवा जद भाविया बोली बाई जी थारो चान्द हो गयो है मारो चान्द तो रात ने उगस जद वह अकेली अरग दे लियो और भायां के सागे जीमन बैठी पहले गासिये में बाल आयो दूसरे गासिये सिवाल आयो तीसरे गासिये में बाई न लेन आ गया और बोले कि बाई को पामनो भुध बिमार है जल्दी भेजो जद मा बाई ने पहलाने खाता तीन बार भुग्चो को लियो तीन बार धोलो भातो निकलो जद बाई ने धोलो भातो ही पहला कर सासरे भेज दी और सोने को टको भीके पल्ले बांध दियो और बोली रस्ते में जो कोई भी मिले उके पगा लागती जाए और जिकी सुहाग की असीज देवे, उन्हें सुने को टको देकर पल्ले गांथ लगा लिये यह कहकर भाई ने विदा कर दी सब जनी रस्ते में मिली जिकी याई असीज देई सीली हो सभीरी हो साथ भाया की बहनो तेरे भाया को सुख देखे उन्हें कोई भी सुख की आसीज को नी देई सासरे के दरवाजे पर बढ़ताई चोटी सी ननंद खरी थी बाउं के पंगा लागी जद्वा कयो सीली हो सपूती हो साथ पूता की मा हो मेरे भाई को सुख देखे जद्वा सुनकर पल्ले के गांठ बांध ली जद्वा चोट माता कयो कि पोश की चोट माता आवेगी जिकी मेरे से बड़ी है वातन ने सुख देशी इसी भाती पोश की चोट आकर चली गई माग की, फागन की चोट हाकर चली गई चैत की, बैसाख की, जेट की, असार की, सावन की, भादुए की सारी चोट यूँ ही जवाब देती गई कि आगली चोट आवेगी जिकी ने कहिए वातन ने सुख देवेगी पीछे आसुच की चोट आई वाई तेरों सुख लियो है और वाई तन्य सुख देशी जद्वा आवे तो तुँ उंका पकड़ कर बैठ जाईए या कहकर वातों चली गई पीछे कातिक की चोट मता आई और गुस्से में बोली भाया की प्यारी करवो ले दिन में चांड उगानी करवो ले घनी भुखाली करवो ले बरत भाननी करवो ले जद्वा सावकार की बेटी भी का पकड़ कर बैठ गी और रोन लागी हाथ जोड़ कर बोली हे चोट माता मेरो सुख तेरे हाथ में है तन्य देनों पड़ेगो जब चोथ माता बोली कि छोड़ पापनी हत्यारनी मेरा पग क्यों पकड़ कर बैठी है जब वा बोली कि माता मेरे से बिगड़ी अब थे ही सुधारो मनने तो सुहाग देनों ही पड़ेगो जब चोथ माता मी पर राजी होगी और आँक में से काजल काड़ो नुवा में से मेंधी काड़ी तीके में से रोली काड़ कर चिटली अंगली को चाटो दियो देपाई भीको धनी उठके बैठ गयो और बोलेओ भोत सुत्या जब वा बोली क्या का सुत्या मनने तो बारा महें न हो गया सेवता चोथ माता सुहाग दियो है जब वो बोलेओ कि चोथ माता को उछाड करो जब वा चोथ माता की कहाने सुनी कर वो मिंड से खूब चूरुमो करो दोनु लोग लोगाई जीम कर चोपड़ पासा खेलन लागया नीचे से उनकी सासु रोटी भेजी जब दासिया करतायो कि वे तो दोनु लोग लोगाई चोपड़ पासा खेले है जब सासु देखकर राजी होगी और बोली कि के बात होई जब भव बोली कि मने तो चोथ माता तूठी है या कहकर सासु जी के पगा लागली और सारी नगरी में हेलो फिरा दियो बिसो सबने दियो कहते, सुनते, हुखारा भरते आपने सारे परिवार ने दियो महाने भी दियो बिंदायक जी की कहानी एक बुड़िया माई थी जी की क्या एक बेटो एक भहु थी बेटो दूसरे गाम कमान गयो जद बुड़ी हमाई पिछे से आपकी भवने भोध दुख देती, कुछ अच्चो खाने पीने भी कोनी देती जद वा भव के करती, कठे भी कलेवो पड़ो रहते हो जिको खा लेती, थोड़ो खिंडा देती सासु पूचती की कलेवो कठे गोई जद कह देती की चूसा खागा हो जी उना के घर में चूसा भोध था आईयाई बोला सारा दिन हो गया, बारा महिना से बीको धनी घरां आवे थो जद वभभव आपके मन में सोचे की काल मेरो धनी आवे गो, जी को खूब सुधियां उठके सारो काम कर लेंगी उठीने बिंदाएक जी महराज सोचे की या रोजीना कले वो खाले वे और सासू से जूटो चूसा को नाम लगा दे वे सो इने जूट बोलन को चुटकलो दिखानों चाहिए जद रात ने वभभव आपकी पोठरी में किवाड बंद करके सोती और आपकी धोती ने खूटी पर टांक देती वाद इन भी आई याई करी जद गनेजी महाराथ चूसा ने आगया दिया कि वी की धोती ने बिल में ले जाओ जद रात में चूसा वी की धोती ने आपके बिल में ले गया सवेरे भोत सुधियां उठी उठे तो देखे तो धोती को नी जदवा उठेई बैठी बैठी रोन लागी और सोचन लागी कि मेरी धोती खुटी पर से बंद कमरे में से कून ले गयो उठीने बारने से सब कोई हिला मारन लागया जदवा बोले कि कोई मेरी धोती खुटी पर से ले गयो तो मैं बारने कई आँँ इतने मैं बिको धनी बार काम से आग्यो जद सब कोई बोला कि तेरी लुगाई किवाड को नी खोले जद वो किवाड कोल के भीतर गए उ देखे तो बिकी लुगाई उगाड़ी बैठी है जद वो आपकी लुगाई ने मारन लागयो क्रिपा से धोती को कुणो सासू ने चूसां के बिल में से दिख्यो जद सासू कायो की बहु है तो साची जद वा बहु बोली मेरी कर्मी मेरे हाथ मैं रोजीना सासू को कले वो चुरा कर खा लेती और चूसां को नाम लगा देती जी कैसे बिंदायक जी मने चुटकुलो क्रवा चौत की कहाने एक साहुकार की सात बेटे और एक बेटी थी वो सातों भाईयों की लाड़ी बहन थी आठों भाई बहन एक सात बैठ कर खाना खाते कातिक की चौत आने पर बहन ने कर्वा चौत का वृत रखा जब भाई खानने आये तो उन्हों बहन ने बहन को भी खाने के लिए बुलाया मा बोली आज इसका करवा चौथ खावरत है और जब चांद निकलेगा तब ये अरग देकर ही खाना खाएगी तब भाईयों ने एक टीले के पीछे आग जलाकर चलनी में से उसे दिखाकर कहा कि ले बहन चांद निकलाया अब खाना खाले तब बहन भाबियों से बोली कि आओ भाबी अरग देलो चांद निकलाया है तब भाबियां बोली कि ये तो तुम्हारा चांद निकला है हमारा चांद तो रात को निकलेगा बेहन चांद को अरक देकर भाईयों के साथ खाने बैठ गई पहला टुकड़ा तोड़ा उसमें से बाल निकला दूसरा टुकड़ा तोड़ा तो छीक मारी तीसरा टुकड़ा तो पती के घर से बुलावा आ गया कि उसका पती बिमार है जल्दी भेजो मा ने बेटी को पहनाने के लिए तीन बार बकसा खोला तीनों बार उसमें से सफेद कपड़े निकले तब मा ने वही कपड़े पहना कर ससुराल भेज दिया और उसकी साड़ी के पल्ले में एक सोने का सिक्का बांथ दिया मा ने कहा रास्ते में जो भी मिले सब के पैर छूती जाना और जो सुहग की आशीश दे उसे ये सिक्का देकर अपने पल्ले में गांठ लगा लेना वो रस्ते में सब के पैर छूती गई लेकिन किसी ने भी उसे सुहग की आशीश नहीं दी सब ने यही आशीश दी, ठंडी हो, सबर करने वाली हो, साथ भाईयों की बहन हो, अपने भाईयों का सुख देखने वाली हो जब ससुराल पहुँची, तो दर्वाजे पर छोटी सी ननत खड़ी थी बहन ने उसके पैर छुए, तो वो बोली, सीली हो, सबुती हो, साथ बेटों की मा हो, मेरे भाईयों का सुख देखने वाली हो यह आशीश सुनकर उसने सोने का सिका ननत को दे दिया और अपने पल्ले में गांठ लगा ली अंदर गई तो सास ने कहा कि उपर कोठरी है वहाँ जाकर बैट जा, जब वो उपर गई तो उसने देखा कि उसका पती मर चुका है वो उसी कोठरी में रहने लगी और उसकी सेवा करने लगी, उसकी सास दासी के हाथ बची खुची रोटी देकर भेज देती एक महीने बाद, चौथ माता आई और बोली, करवा ले, करवा ले, भाईयों की प्यारी करवा ले, दिन में चांद उगानी करवा ले, ज्यादा भूखी करवा ले तब उसने चौथ माता के पैर पकड़ लिये और बोली, कि माता मुझसे गलती हुई, मेरा सुहाग वापस दे दो, तब उसने कहा, कि अगले महीने की चौथ आएगी, वो मुझसे बड़ी है, वो तेरा सुहाग देगी ऐसा करते करते मंगसीर महीने की चौथ आई, और चौथ माता गुसे में बोली, करवा ले, करवा ले, भाईयों की प्यारी, करवा ले, दिन में चांद उगाने वाली, करवा ले, ज्यादा भूखी, करवा ले तब वो चौथ माता को देखकर बोली कि माता मैंने बिगाड़ी है आप सुधारोगी आपको मुझे सुहाग देना पड़ेगा तब चौथ माता बोली पौश की चौथ माता आएगी वो मुझसे बड़ी है वो तुझे सुहाग देगी इसी तरह पौश की चौथ आकर चली गई, माग की, फागुन की, चैत की, बैसाख की, जेट की, अशार, सावन, भधवा, सारी चौथ यूही जवाब देती गई कि अगली चौथ आएगी उसे कहियो, वो तुझे सुहाग देगी फिर आसोज की चौथ आई, तब उस चौथ ने कहा, कि तेरे उपर कातिक की चौथ नाराज है, उसी ने तेरा सुहाग लिया है, और वही तेरा सुहाग वापस देगी जब वो आएगी, तो उसके पैर पकड़ कर बैठ जाईयो, इतना कहकर आसोज की चौथ चली गई अगले महीने कातिक की चौथ माता आई, वो गुस्से में बोली, भाईयों की प्यारी करवा ले, दिन में चांद उगाने वाली करवा ले, जाधा बुखी करवा ले, बरत तोड़ने वाली करवा ले तब साहुकार की बेटी उसके पैर पकड़ कर बैठ गई और रोने लगी, हाथ जोड़ कर बोली, हे चौथ माता, मेरा सुहाग तेरे हाथ में है, तुझे देना पड़ेगा तब चौथ माता बोली, कि छोड़ पापनी, मेरे पैर क्यूं पकड़ कर बैठी है, तब वो बोली, माता, मैंने बिगाड़ी है, लेकिन आप सुधार दो, आपको मुझे सुहाग देना ही पड़ेगा तब चौथ माता उससे खुश हो गई, उन्होंने आँख में से काजल निकाला, नुओं में से महंदी निकाली, और टीके में से रोली निकाल कर चिटली उंगली से छीटा दिया, देते ही उसका पती उठकर बैठ गया, और बोला, बहुत नींद आई, तब वो बोली, काहे क की नीद आई, मुझे तो बारा महीने हो गए, आपकी सेवा करते हुए, ये तो चौथ माता ने सुहाग दिया है, तब वो बोला कि हम चौथ माता का उजमन करेंगे, तब उसने चौथ माता की कहानी सुनी, करवा मिंसा, खूब चूरमा बनाया, दोनों पती-पत्मी खाना खाकर चौपड खेलने लगे, नीचे से सासु ने खाना भीजा, तब दासी ने कहा कि वो तो दोनों मरद लुगाई चौपड खेल रहे हैं, सासु दोड़ी-दोड़ी आई, और उन्हें देखकर बहुत खोश हुई, और बोली कि बहु ये तुने कैसे किया, तब बहु बो नहीं तो चार करें, नहीं तो दो चौथ तो जरूर करें, हे चौथ माता, जैसा साहुकार की बेटी को सुहाग दिया, बैसा सब को देना, कहते, सुनते, हुगारा भरते, अपने सारे परिवार को देना, हमें भी देना गनेश जी की कहानी एक बुढिया माई थी, उसके एक बेटा और एक बहु थी, बेटा दूसरे काव कमाने गया था, तब पीछे से बुढिया माई अपनी बहु को बहु को बहुत दुख देती, और कुछ अच्छा खाने पीने के लिए भी नहीं देती तब बहु क्या करती कि जहां भी कहीं कुछ नाश्ता पड़ा रहता, वो थोड़ा खा लेती और थोड़ा खिंडा देती जब सास पूछती कि कलेवा कहां गया तो कह देती कि चुहों ने खा लिया होगा, उनके घर में बहुत चुहे थे ऐसे ही करते करते बहुत दिन बीद गए, साल भर बाद उसका पती घर आ रहा था तब बहु ने अपने मन में सोचा कि कल मेरा पती आएगा तो सुभख खुब जल्दी उठकर सारा काम पहले ही निपटा लूँगी दूसरी तरफ बिंदायक जी ने सोचा कि ये रोज नाश्ता खा लेती है और सासू से चुहों का जूटा नाम लगा देती है तो इसे जूट बोलने का सबक सिखाना चाहिए बहु को आदत थी कि रात को अपनी कोठरी में किवाड बंद करके सोती और अपनी धूटी को खुटी पर टांग देती थी उस दिन भी उसने ऐसा ही किया गणेश जी ने अपने चुहों को आग्या दी कि उसकी धूटी को उठा कर अपने बिल में ले जाओ चुहों ने ऐसा ही किया सुभा जब बहु उठी तो उसने देखा कि उसकी धूटी नहीं है वो वहीं बैठी बैठी रोनने लगी और सोचने लगी कि बंद कमरे में से उसकी धूटी कौन ले गया तब तक सुभा हो गई और बाहर से सब लोग उसे आवाज लगा कर बुलाने लगे लेकिन वो बोली कि कोई मेरी धूटी ले गया तो मैं बाहर कैसे आऊँ इतने में उसका पती भी दूसरे गाम से आ गया सब ने उसे कहा कि तेरी पतनी किवार नहीं खोल रही है वो किवार खोल कर अंदर गया उसने देखा उसकी बीवी बिना साड़ी के बैठी है उसने उसे खूब मारा और बोला कि तु जूट बोल रही है बंद कमरे में से धोती कहां चली जाती तब बहु को ये बात याद आई कि मैं अपनी सास का कलेवा रोज खा लेती थी और चूओं का जूटा नाम लगाती थी कहीं गणेज जी नो तो मेरी धोती नहीं चुपा दी है वो मन ही मन हाथ जोड कर बोली है गणेज जी महाराज अगर मेरी धोती मिल जाएगी तो मैं आपके सवाकिलों का प्रसाथ चढ़ाऊंगी इतने मैं गणेज जी की कृपा से धोती का कोना सासू को चूओं के बिल में से नजर आया तब सास ने कहा कि हाँ बहु तो सच बोल रही है तब बहु ने अपनी गलती मानी और कहा कि मैं रोज आपका नाश्टा चुरा कर खा लेती थी और चूओं का जूटा नाम लगाती थी इसलिए बिंदायक जी ने मुझे सबक सिखाने के लिए ये किया है उस दिन से बहु के मन में गणेश जी के लिए बहुत प्रेम और भक्ती पैदा हो गई और वो उनकी खूब सेवा पूजा करने लगी उनके घर में खूब धंद ओलत हो गई और सब चीजों के ठाट हो गए सब लोग सुख से रहने लगे हे गणेश जी महाराज जैसा बहु को सबक सिखाया वैसा किसी को भी मत सिखाना जैसा बहु को धंद ओलत दिया वैसा सब को देना कहते सुनते हुगारा भढते अपने पूरे परिवार को देना